हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं हेनरी फेयोल के तीन प्रिंसिपल, जिसमें पहला प्रिंसिपल आता है आपका unity of command, दूसरा आता है आपका unity of direction और तीसरा आता है subordination individual interest to general interest. तो इन तीनों को प्रिंसिपल को समझाने से पहले मैं आपको सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ। प्रीवियस वीडियो में मैंने पहले तीन प्रिंसिपल हेनरी फेयोल के पार्ट वन में डाल दिए थे, जिसमें आपका डिसिप्लिन, अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी और डिवीजन ऑफ वर्क, ये तीनों के तीनों प्रिंसिपल मेरे अपलोडेड हैं, आप जाके वो वीडियो को देख सकते हैं। तो आज मैं आपको और बेहतरीन क्लासेस के रूप में आपको तीन प्रिंसिपल बताऊंगा। हेनरी फेयोल जो मैनेजमेंट के जिन्होंने चार फंक्शंस बताए थे वो मैं आपको पिछली वीडियो में कवर कर चुका हूं। तो आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूं हेनरी फेयोल का फोर्थ नंबर का principle unity of command. Unity of command में फेयोल साहब ने हमें क्या कहा था? फेयोल का ये मानना था, फेयोल साहब का ये मानना था कि एक व्यक्ति के ऊपर एक ही बॉस होना चाहिए। अगर एक व्यक्ति के ऊपर एक से ज्यादा बॉस होंगे तो unity of command क्या हो जाएगा, वोलेटेड हो जाएगा। इसको हम ऐसे समझते हैं, one man one boss. One man one boss का मतलब है एक व्यक्ति के ऊपर एक ही बॉस काम करना चाहिए। अगर एक व्यक्ति एक से ज्यादा बॉस का कहना मानेगा या एक व्यक्ति एक से ज्यादा ऑर्डर लेगा तो unity of command क्या हो जाएगा, वोलेटेड हो जाएगा। इसमें सबसे बड़ी बात क्या आती है unity of command में, अगर एक व्यक्ति एक से ज्यादा बॉस का ऑर्डर लेता है तो वो किसकी बात सुनेगा। मान लेते हैं एक कंपनी में एक व्यक्ति जॉब करता है, उसके ऊपर एक व्यक्ति ने उसको, एक बॉस ने काम दिया कि तुम ये काम करो, दूसरे बॉस ने कहा ये वाला काम करो, तीसरे बॉस ने कहा ये वाला काम करो, तो वो किसकी बात को रखे? अगर वो एक बॉस की बात को रखता है तो दो, दो, बाकी दोनों बॉस नाराज हो जाएंगे। तो ऐसे में क्या हो जाएगा, एम्प्लॉय कंफ्यूज हो जाएगा और वो अपना काम ढंग से नहीं कर पाएगा। ऐसी कंडीशन में फेयोल साहब का ये मानना था कि unity of command में एक व्यक्ति के ऊपर एक ही बॉस होना चाहिए। एक व्यक्ति एक ही व्यक्ति से ऑर्डर लेगा तो वो अपना क्या काम करेगा, जिम्मेदारी के साथ भी करेगा और उसकी जवाबदेहिता भी उस कार्य के प्रति रहेगी। अदरवाइज वो क्या करेगा, टाल मटोल करता रहेगा, भैया मुझे तो उसने कहा था सर, मेरे को टाइम नहीं मिल पाया, मुझे तो उन्होंने कहा था, मुझे उन्होंने कहा था, और ये कॉन्फ्लिक्ट्स पैदा करेंगे हमारे आपस में। तो ये चीजें नहीं होनी चाहिए। फेयोल साहब ने कहा था अगर आपको एफिशिएंसी बढ़ानी है तो आपको unity of command को ध्यान रखना होगा, एक व्यक्ति के ऊपर एक ही बॉस देना पड़ेगा। थ्योरी के रूप में इसको समझते हैं, एग्जाम में आपको कैसे लिखना है। According to Fayol, each subordinate should receive order and be accountable one and only one superior for every individual employee. एक व्यक्ति के ऊपर एक ही बॉस होना चाहिए और वो एक ही व्यक्ति के लिए क्या होना चाहिए, अकाउंटेबल होना चाहिए, ताकि उसकी जिम्मेदारी क्या बनेगी, जिस व्यक्ति ने उसको काम दिया, जिस बॉस ने उसको काम दिया है, उस बॉस के प्रति उसकी जिम्मेदारी बनती है, उसने काम समय पे किया है या नहीं किया है। फिर उन्होंने बात की, if an employee gets order from two or more superior, अगर एक व्यक्ति दो से अधिक व्यक्तियों से अगर ऑर्डर लेगा, टू और मोर सुपीरियर से, तो क्या होगा, unity of command क्या हो जाएगा, वोलेटेड हो जाएगा। Same time and principle of unity command is violated and dual subordination should be avoided as it create confusion and subordinate and conflict between the superiors. Superior के बीच में कंफ्लिक्ट हो जाएगा, जैसे मैंने अभी बताया था, अगर एक व्यक्ति दो व्यक्ति से कमांड लेगा तो वो एक का कहना मानेगा, दूसरे का सेम टाइम पे कहना नहीं मानेगा, और उन दोनों सुपीरियर के बीच में क्या हो जाएगी, एक लड़ाई वाली स्थिति हो जाएगी, कंफ्लिक्ट्स हो जाएंगे जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन के लिए हानिकारक हैं।
फ्योल साहब का ये मानना था एक व्यक्ति के ऊपर एक ही बॉस होना चाहिए, अगर एक व्यक्ति एक से ज्यादा बॉस के ऑर्डर लेगा तो unity of command क्या हो जाएगा, वॉयलेटेड हो जाएगा। इसमें कंफ्यूजन भी क्रिएट होगा, डिसहार्मोनी होगी, लड़ाई झगड़े होंगे और ये चीज अनप्लेजेंट सिचुएशन हमारी कंपनी को देखने के लिए मिलेगी। अनप्लेजेंट सिचुएशन ऐसी सिचुएशन में आती है कि एक एम्प्लॉय क्या करे, या तो वो ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ के जाएगा और नहीं तो क्या होगा, कंपनी में आपस में लड़ाई झगड़े होते रहेंगे और कंपनी अपने गोल्स को अचीव नहीं कर पाएगी। फ्योल साहब ने इसको अवॉइड करने के लिए कहा और ये हेनरी फ्योल का बेहतरीन प्रिंसिपल के देखने के लिए मिला और आज भी कई ऑर्गेनाइजेशन में ये प्रिंसिपल देखने के लिए हमें मिलता है, unity of command. तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई दिक्कत हो आप कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखें और क्या कहते हैं इसको नोट जरूर कीजिए, ठीक है, और स्क्रीनशॉट ले लीजिए वीडियो को पॉज करके। Thank you. फिर हमारा सेकंड आता है principle unity of direction. Fayol साहब का ये माना था कि यार हमारा डायरेक्शन किस डायरेक्शन में काम कर रहे हैं, कोई भी इंप्लॉई हो, कोई भी बॉस हो, एक ही डायरेक्शन होना चाहिए, एक ही काम होना चाहिए। अगर उसके पास एक ही प्लान है तो उसका डायरेक्शन भी सही होगा, वो उसी काम के प्रति उसकी जिम्मेदारी भी होगी। अगर एक बॉस के ऊपर दो दो प्लान दे देंगे, तीन तीन प्लान दे देंगे, तो वो अपना काम ढंग से नहीं कर पाएगा, वो कंफ्यूज रहेगा, यार किस जगह का काम करना है, पता चला मैशअप कर रहा है, ए प्लांट ए का काम करना है, प्लांट बी में भी दे दिया उसे, प्लांट सी का भी दे दिया, वो तीनों में मिक्सिंग हो रही है, प्लांट सी का काम प्लांट ए में कर दिया, प्लांट ए का काम प्लांट बी में कर दिया, बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट वाली सिचुएशन हो जाती है। ऐसी सिचुएशन के लिए फ्योल साहब ने मना किया। फ्योल साहब का ये मानना था कि उनका ये कहना था हेनरी फ्योल का कि एक व्यक्ति के ऊपर एक ही प्लान होना चाहिए, वन हेड वन प्लान। इसको शॉर्ट में समझते हैं, वन हेड वन प्लान। फ्योल साहब का ये मानना था कि according to Fayol all the units organization should be moving toward the same objective. Organization की जितनी भी यूनिट्स हैं वो मूविंग जो होनी चाहिए वो सेम ऑब्जेक्टिव में होनी चाहिए। सेम ऑब्जेक्टिव मतलब सेम डायरेक्शन में काम करनी चाहिए, डायरेक्शन अलग-अलग नहीं होनी चाहिए। अगर डायरेक्शन अलग-अलग होंगे तो हम ऑर्गेनाइजेशन अपनी गोल्स को अचीव नहीं कर पाएगी। साथ ही में उन्होंने कहा each group of activities having the same objective must have one head one plan, the ensure of unity of action and lead to coordination. इससे कोऑर्डिनेशन करने में भी आसानी होती है। अगर एक व्यक्ति एक ही डायरेक्शन में काम करेगा तो कोऑर्डिनेशन करने में बहुत आसानी होगी। अगर मान लेते हैं मेरे पास एक ही डिपार्टमेंट है, ऑर्गेनाइजेशन में एक ही मैं काम कर रहा हूं, तो मेरे को अपने डिपार्टमेंट के साथ कोऑर्डिनेशन करने में भी दिक्कत नहीं आएगी। पर मैं हेड हूं दो तीन डिपार्टमेंट का, चार पांच डिपार्टमेंट का, तो कोऑर्डिनेशन करने में भी दिक्कत आएगी, बड़ा कंफ्यूजन वाला माहौल क्रिएट हो जाएगा और ये हमारी ऑर्गेनाइजेशन के लिए सही नहीं है और हम अपने गोल्स को अचीव नहीं कर पाएंगे। अच्छा एग्जांपल देखने के लिए मिलता है, if an company and manufacturing motorcycle, एक कंपनी मोटरसाइकिल भी बनाती है और मोटर कार भी बनाती है, तो वो दोनों हेड हैं। अगर एक ही हेड होगा इसका तो वो कंफ्यूजन क्रिएट करेगा, इसलिए मोटरसाइकिल का डिपार्टमेंट अलग है और कंपनी जो मोटर कार बना रही है उसका डिपार्टमेंट अलग है, उसका हेड अलग होना चाहिए, उसके प्लान्स अलग होने चाहिए, उनके सारे बजट्स वगैरह सब अलग होने चाहिए और मोटरसाइकिल के सारे बजट्स अलग होने चाहिए। ये हमें देखने के लिए मिलता है। Each division should be have it is own in charge plans and resources. उनके अपने रिसोर्सेज होने चाहिए, अपने प्लान्स होने चाहिए, अपने हेड होने चाहिए। तो हर डिपार्टमेंट का अपना हेड होगा तो वो सही तरीके से काम भी कर पाएगा और कोऑर्डिनेट भी कर पाएगा। अगर अलग-अलग डिपार्टमेंट का एक ही हेड होगा तो वो बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा और फ्योल साहब ने इसको अवॉइड करने के लिए कहा।
तो हमें नेक्स्ट प्रिंसिपल मिलता है subordination of individual interest to general interest. Subordination individual interest to general interest की बात करते हैं। एक ऑर्गेनाइजेशन में एक व्यक्ति जब ज्वाइन करता है तो उसका इंटरेस्ट कुछ भी हो सकता है, यार मैं काम कम करूं सैलरी मुझे ज्यादा मिले, मुझे काम करूं मुझे बंगला भी मिले, मेरी को गाड़ी भी मिले, मुझे ऐशो आराम भी मिले, एसी रूम मिले, ये मेरी सोच है, मेरा इंटरेस्ट है, मेरा इंटरेस्ट कुछ भी हो सकता है, मैं तो इंटरेस्ट कुछ भी ले सकता हूँ ना। और उसमें कंपनी का इंटरेस्ट क्या है, कंपनी का इंटरेस्ट क्या है, देखो General Interest की बात करते हैं जिसमें सबका फायदा है, सबका साथ सबका विकास। General Interest का मतलब हो गया सबका साथ चलना है, सबका विकास होना है, हर एक व्यक्ति का डेवलपमेंट होना चाहिए। ऑर्गेनाइजेशन का मान जो हमारा डायरेक्शन है वो एक ही डायरेक्शन में सबका चलना चाहिए, सबको एक साथ लेके चलना है। और सबऑर्डिनेशन Individual Interest की बात करते हैं, एक व्यक्ति जब कंपनी को ज्वाइन करता है उसका अपना अपना इंटरेस्ट हो सकता है, वो चाहता है उसको हायर वेजेस मिले, हायर सैलरी मिले, हायर पोजीशन मिले, ठीक है, वो हर एक से हर एक को ऑर्डर दे, किसी से ऑर्डर ना ले, ये उसकी सोच है, उसका अपना इंटरेस्ट हो सकता है ऑर्गेनाइजेशन में। तो क्योंकि डिफरेंट कास्ट डिफरेंट बैकग्राउंड के आते हैं तो इसको हम नहीं कर सकते, लेकिन वो अपनी अपनी बात करते हैं, अपने अपने इंटरेस्ट के लिए वो ज्वाइन करते हैं ऑर्गेनाइजेशन, कोई पोस्ट के लिए करता है, कोई पैसे के लिए करता है, कोई काम कम करता है, सैलरी ज्यादा लेने की बात करता है, लेकिन कंपनी का इंटरेस्ट इसमें नहीं है। कंपनी का इंटरेस्ट इसमें है कि सबको साथ लेके चले और सबको साथ बढ़ाकर चले। तो ये हो सकता है कि आपको सैलरी कम, कंपनी कम से कम दे, काम आपसे ज्यादा से ज्यादा ले, ये कंपनी का इंटरेस्ट है। इससे क्या होगा, कंपनी को ग्रोथ होगी, प्रॉफिट होगा, तो कंपनी की ग्रोथ बढ़ेगी, ग्रोथ बढ़ेगा तो डेफिनेटली आपकी इनकम भी उसी हिसाब से बढ़ती जाएगी। तो समझते हैं फेयोल साहब हमें क्या समझाना चाह रहे थे। According to this principle take priority over the interest of any individual employee. Every worker has same individual interest for working in country. The company has got to its own objective. For example, a company may want to get maximum output for its employee at a competitive salary. To other hand, an employee may want to get maximum salary for working less time, or many demand some concession which is not admissible of any other employee, like producing less output. अगर कोई व्यक्ति कम आउटपुट दे रहा है या कम काम कर रहा है तो उसको सैलरी पूरी नहीं मिलनी चाहिए, सैलरी ज्यादा नहीं देनी चाहिए। यही फेयोल साहब का समझाना चाह रहा था कि कंपनी क्या करती है, कम तनख्वाह पे ज्यादा से ज्यादा काम लेने की बात करती है, और एम्प्लॉय चाहता है यार मैं कम से कम काम करूं और सैलरी मुझे ज्यादा से ज्यादा देखने के लिए मिले। तो ये चीज हमारा इंटरेस्ट हो सकता है, लेकिन इसमें कंपनी का फायदा कुछ नहीं है। जब तक कंपनी ग्रोथ नहीं करेगी तो हमारी ग्रोथ होगी नहीं। तो ये हमें समझना होगा। फेयोल साहब यही समझाना चाह रहे थे इन तीनों प्रिंसिपल में। और इसके बाद मैं आगे के आने वाले प्रिंसिपल आपको जरूर समझाऊंगा। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, वीडियो अच्छी लग रही है तो यार लाइक भी जरूर कीजिए, और लाइक सब्सक्राइब में कोई पैसा तो लगता नहीं है। Thank you very much, love you all. और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें, बहुत सारे शॉर्ट्स हैं, शॉर्ट वीडियोज हैं Baloni Sir Commerce Classes में। Thank you very much, love you all.